नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम शिवम सिंह है, मैं राजस्थान का रहने वाला हूँ। वैसे तो मैंने ये चैनल बनाया था अमरीश पुरी साहब के शॉर्ट वीडियोस आप तक पहुँचाने के लिए, लेकिन आज मैं आपके साथ अपना एक छोटा सा किस्सा शेयर करना चाहता हूँ। दोस्तों, क्या आपने कभी चमत्कार होते हुए देखा है? जी हाँ दोस्तों, मैंने चमत्कार होते हुए देखा। जी हाँ, आपने सही सुना, आज के इस समय में भी मैंने चमत्कार को होते हुए देखा है। आइए शुरू करते हैं वह किस्सा। भाई ये बात है गांव बधीरा में पले बड़े एक आदमी की, जिसने अपनी ज़िंदगी के जवानी तक एक आम आदमी की तरह अपना जीवन अपने गांव में बिताया था। उनकी शादी भी हो गई थी, लेकिन कई साल बीत जाने के बाद भी उनको किसी संतान की प्राप्ति नहीं हुई। समय बीतता गया, जीवन अपनी पूरी क्रियाओं के साथ चला जा रहा था। तो उस आदमी ने अपने मन में फैसला किया कि वह संन्यास लेगा और इस दृढ़ को अपने मन में रखते हुए वह माँ नर्मदा नदी की पूजा सिद्धि एवं परिक्रमा की तपस्या करने के लिए निकल पड़े। मैं आपको बता दूं कि माँ नर्मदा नदी की लंबाई लगभग 1300-1400 किलोमीटर के आसपास है और उन्हें इसकी तपस्या के लिए इनकी परिक्रमा लगानी थी। दोस्तों, माँ नर्मदा नदी मध्य प्रदेश के अमरकंटक से निकलती है और गुल्फ ऑफ खाम्बट जो कि अरब सागर में है गुजरात में, वहाँ तक जाकर ये विलुप्त हो जाती हैं। इस सन्यासी ने अपने साथियों के साथ मिलकर इनकी परिक्रमा लगाई जो कि 2624 किलोमीटर तक होती है। अब दोस्तों, उनके इतने लंबे सफ़र में उन्होंने क्या-क्या अनुभव किया होगा, इस चीज़ का तो हम केवल अंदाज़ा ही लगा सकते हैं। परिक्रमा पूर्ण होने के बाद वे अपने राजस्थान में वापस लौट आए। अब उन्हें एक स्थान की ज़रूरत थी जहां वे अपना डेरा डाल सकें, अपने देवों को विराजमान कर सकें। तो वो तहसील कठूमर के गांव बड़ीका के पास बंजर पड़ी कुछ ज़मीन पर आके रुकते हैं, जहां केवल सांपों, कांटों और कीड़ों के अलावा कुछ कटीली झाड़ियां ही थीं। अगर कुछ था तो सिर्फ एक पीपल का पेड़ जिसके नीचे सन्यासी आकर बैठ गए। वहीं कुटिया बनाने की ठान भी ली, पर यह इतना आसान नहीं था क्योंकि आदमी रोटी, कपड़े, मकान के बिना कुछ समय तक जिंदा रह भी सकता है, लेकिन दोस्तों पानी के बिना बिल्कुल नहीं। और अब दोस्तों दो काम होने बाकी थे, एक रहने की व्यवस्था और एक पानी की व्यवस्था। दोस्तों खाने की कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होती थी, गांव के लोग किसी सन्यासी को देखकर भोजन पानी उपलब्ध करा ही दिया करते हैं। अब दोस्तों श्रद्धालुओं ने वहाँ पर बाबा के लिए एक छप्पर तैयार कर दिया। अब बाबा को पानी की समस्या दिखी, क्योंकि अब बारी थी उस बंजर ज़मीन पर एक भव्य कुटी बनाने की, जो बिना पेड़ पौधों के संभव नहीं था। गाँव के लोगों से विचार करने पर पता लगा कि उस ज़मीन पर एक बौर हुआ करता था, जो अब सूख गया है, जिसमें बिल्कुल पानी नहीं है। तब क्या था, बाबा ने अपने साथ नर्मदा माँ की परिक्रमा से लाए हुए जल का लोटा उस बौर के अंदर विश्वास के साथ अपने गुरु महाराज और नर्मदा माता को याद करते हुए डाल दिया और गाँव वालों से कहा कि पानी खींचने की मोटर ले आओ। गाँव वालों ने थोड़ा सोचा, लेकिन फिर भी बाबा की बात मान ली और मोटर ले आए। दोस्तों, फिर उन लोगों ने जो देखा वही था चमत्कार। उस सूखे हुए बौर से भी दोस्तों पानी ही पानी हो गया। उस मोटर के द्वारा आज बाबा ने उस बंजर पड़ी हुई ज़मीन को इतना शानदार बगीचा, इतनी शानदार आश्रम कुटी में बदल दिया, जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते। इस जगह को श्री झंडा वाले हनुमान जी की बगीची के नाम से जाना जाता है। और दोस्तों, ये संत हुए श्री प्रेमदास जी महाराज। धन्यवाद दोस्तों।